Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jaihindreactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक नॉलेजेबल वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान की मशहूर पत्रकार Arzoo Kazmi जी, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है और खासकर भारत और पाकिस्तान के रिश्तों पे गहरी पकड़ और जबरदस्त नॉलेज रखते हैं। और ये दोनों न सिर्फ बात करेंगे पाकिस्तान के बारे में, बल्कि चर्चा करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में और खासकर हमारे विदेश मंत्री sjaishankar साहब के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
हमारे साथ हैं जी Sajid Tarar साहब, बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए।
My pleasure, thank you so much आपकी।
सर आज कई न्यूज़ हैं, उसमें जाहिर है कि डॉक्टर जयशंकर की भी है जो कि उन्होंने आ, बात की है, जिस जिस तरह से आ, आप जानते हैं कि कहा गया कि चाबहार पोर्ट के ऊपर कहा गया यूएस की तरफ से, उन्होंने उसको भी जवाब दिया है, पाकिस्तान के लिए भी उन्होंने बात की है। साथ ही किर्गिस्तान के जो स्टूडेंट्स हैं, थर्टी स्टूडेंट्स, अभी जब मैं आपसे बात कर रही हूँ तो बताया गया है कि वो पहुंच गए हैं लाहौर, और सुबह से ये खबर काफी चल रही है। इमरान खान की ब्लू शर्ट आजकल बड़ी बहस बनी हुई है, वो भी क्या कहेंगे आप?
देखिए आरज़ू, सबसे पहले तो ये बात करते हैं किर्गिस्तान में क्या है। दर हकीकत ये आपकी स्टेट की नाकामी है। एक तो वजह ये है कि प-, पूछने वाली बात है, कहते हैं दस से बारह हजार स्टूडेंट वहां मौजूद, वो लेने क्या गए थे वहां, नंबर वन, क्योंकि वहां पे जो मेडिकल की कहते हैं जी यूनिवर्सिटियां, वहां मेडिकल की जो बहुत बड़ी तालीम है, वो सारी जो मेडिकल स्कूल है पाकिस्तानियों ने जाके उनके साथ मिलके सारे फ्रॉडी है, उन्होंने ये वहां पे इकट्ठा कर रखा है काम। अब पाकिस्तान में भेड़ चाल ये है, पाकिस्तान के हालात इतने खराब हैं कि इनको नाइजीरिया का वीजा मिले तो यहाँ भी चले जाते हैं। इनके तो हालात ये हैं, इनको जिबूती का वीजा मिले तो वहां भी चले जाते हैं। इनको तो देखने वाली बात है ना, भूखमरी पड़ी है कंट्री के अंदर, तो वो बेचारे ढूंढते रहते हैं कहीं भाग जाएं यहाँ से। तो दर हकीकत वहां पे जो हादसा हुआ है वो चले जिस तरह भी था, इजिप्शियन किसी लड़की को किसी ने छेड़ा, झगड़ा हुआ, उनका आपस में मारा मारी हुई। जो ऊपर सबसे बड़ी बात यह है कि इसहाक डार साहब ने कहा जी मैं खुद वेकेशन पे चला जाऊंगा वहां और वापसी पे बच्चों को ले आऊंगा। और भाईजान उन लोगों को टिकट ले दें, आप सरकारी जहाजों के ऊपर मजे ना लें, मुल्क में आप बैंकरप्ट हो चुके हैं, मुआशी तौर पे भी इखलाकी तौर पर भी बैंकरप्ट हो चुके हैं, आपका जाने की जरूरत नहीं है। आ, आप वहां पे किसी, किसी को कहें कि इनको टिकट ले दें, ट्रेन पे ही मंगा लें इनको, जहाज नहीं टिकट मिलता तो ट्रेन पे मंगा लें। लेकिन आप ये अगर प्रोग्राम है आपका कि पांच छह मिलियन डॉलर का जहाज आप साथ लेके तो वेकेशन पे जाना है तो जाए, वैसे भी तो यहाँ मारा मारी पड़ी है, लूट मार का बाजार गर्म है।
यहाँ पे कोई समझ तो आ नहीं रही है, डाके पड़ रहे हैं दिन दिन रात। तो एक तो वहां पे खबरें, अच्छा फिर उसके ऊपर मेरे जो पीटीआई वाले जो लौंडे लपाड़े भाईजान है वो अपनी रोटियां सेक रहे हैं। कोई कहता है इतने मारे गए हैं, कोई कहते हैं इतने हो गए हैं, ये हो गया है। आ, पहले खबर ये थी कि वहां पे तीन मारे गए हैं, किसी बच्ची का रेप हुआ है, लेकिन बाद में पता चला है नहीं, पैंतीस लोग जो थे हॉस्पिटल गए थे, उनमें से एक को उन्होंने रखा, बाकी को घर भेज दिया। उन्होंने कहा जी आप आराम करें जाके। आ, अब वहां पे सूरत हाल ये है कि इकानमी खराब है वहां। एक सबसे बड़ी वजह यह है इकानमी खराब है। रशिया के अंदर जब उन्होंने ड्राफ्ट शुरू किया आर्मी का, एक लाख अस्सी हजार रशियन भागकर किर्गिस्तान आ गया था। उसकी वजह से उनकी इकानमी पे बोझ था, इकानमी खराब है। जब भुखमरी पड़ती है तो झगड़े शुरू हो जाते हैं। तो असल उसकी वजूहात ये थी। आ, वो बेजार हैं लोकल लोगों से आ, और फॉरनर से। फॉरनर इस वक्त वहां पे सुना है काफी ज्यादा हैं, जो खास कर ये बेचारे डेवलपिंग कंट्री से जाते हैं। पाकिस्तान के अंदर सुना है एमबीबीएस करने के लिए एक करोड़ से ज्यादा खर्चा होता है, वहां तकरीबन सत्तर लाख में ये फारग हो जाते हैं, लेकिन वापस आके लड़कों को मेडिकल का इम्तिहान दे के डॉक्टर बनना पड़ता है। और वो ऐसे ही हैं जो बच्चों को पाकिस्तान में एडमिशन नहीं मिलता, वो घूमने घुमाने वहां चले जाते हैं। चले, लेकिन ये कि उसका पाकिस्तान का तो पहले ही कोई वाली वारिस नहीं है, पूछने वाला कोई पुरसाने हाल नहीं सुना। तीन चार लोग हैं एम्बेसी में वहां पे, अब्बास साहब हैं जो एम्बेसडर हैं, उनका नाम है, उन्होंने स्टेटमेंट दी है कि नहीं जी ये सब अच्छे की को खबरें हैं या कुछ भी नहीं हुआ, सारे लोग झूठ बोल रहे हैं। आ, लेकिन ये कि आपको पता ही है पाकिस्तान का वो कोई कहीं भी, भी किसी पाकिस्तान के अंदर जो रहते हैं पाकिस्तानी, वो उनके जो हालात देख लें, बाहर वालों को कौन लेकर आएगा? आपको यहाँ कोई नहीं पूछता, इस्लामाबाद लाहौर में कोई नहीं पूछने वाला आपका, आपका कोई माँ बाप माई बाप यहाँ पे मौजूद नहीं। तो आप तो बस ये फरिश्ते ही चला रहे हैं पाकिस्तान, पता तो अभी तक नहीं चला, मुझे तो पता नहीं चला पाकिस्तान कौन चला रहा है। ये इसको चलाना अगर कहते हैं तो फिर आपके लिए दुआएं खैर ही हो सकती है। लेकिन देखें, लेकिन आजकल जो दूसरी खबर आप बता रही थी खान साहब के, खान साहब की जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर तस्वीर लीक हुई है, एक तो सिस्टम के मुंह पे तमाचा है कि लीक किस तरह हो गई है वो। चले कोई नहीं, ऐसे ही होता है जहां सारे करप्ट लोग हों, जहां
सर एक दूसरे पे नाम लगा रहे हैं, वो कह रहा है उसने कर दी, वो कह रहा है उसने कर दी।
नहीं जी नहीं, दस मिनट लगते हैं इन्वेस्ट पता करने में। उस बंदे के सारा कंधा साथ आया हुआ है, टेबल के ऊपर चीजें पड़ी जहां से तस्वीर आई, दस मिनट में पता चल जाता है। लेकिन अगर अदालतों के अंदर ही कानून की कोई पासदारी नहीं तो बाहर क्या होगा? फिर उसमें जो जो मजे की बात है, वो जो देखने वाली बात है कि खान साहब का चेहरा जब सामने आया तो कई जज अश अश कर उठे। उनके मुर्शिद पाक वहां से हंसियां निकली, उनकी स्माइलें। उन्होंने कहा मुर्शिद शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आपका दीदार हुआ है, हम तो तरस गए थे, मर गए थे।
तो फिर वो जो किसी की सास ने कहा था कि ये तो मार्शल लॉ भी नहीं लगाते, तो इस तरह के कई चट्ठे जज जो थे वो बाग बाग हो गए। उन्होंने कहा वाह भाई वाह, मुर्शद को नजर आए तो भाई ये तो पूरे उम्र का सवाब है। तो चले वहां पे फिर ये है कि अदालत, फिर उसके बाद जो कल बात ये की है, खान साहब जो एक बयान छोड़ा है, फिर खत लिख रहे हैं, शेर व शायरी कर रहे हैं, कई किताबें लिख रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुझे बोलने की इजाजत नहीं दी गई, मैं बोलना। और खान साहब ये जलसा था भाई, अदालत नहीं, ये जलसा नहीं था, अदालत थी। आपने अपने टर्न पर बोलना है, अगर उन्होंने जरूरत समझी आपको अलाउ करेंगे। आपको ये आदत पड़ चुकी है ना कि जहां आप जाते हैं लोग लेट जाते हैं, कोई पाँव पे कोई पाँव में पड़ रहा है, कोई हाथ चूम रहा है। तो ये अदालत अदालत थी भाईजान। आप चाहते थे कि जज उठ के सामने सजदा नगू हो जाए आपके सामने, तो इस तरह नहीं था। अदालत के अंदर प्रोसीडिंग के होता है, पहले आपका वकील बोल रहा है, फिर गवाह को जब बुलाएंगे, फिर आपकी बारी आएगी तो आप बुला लिया जाएगा। लेकिन खान साहब को बड़ा गुस्सा है, उन्होंने कहा मैं जाऊं और लोग लेट ना जाएं आगे से। तो इसके लिए अर्ज ये है कि मेरे कुछ जो लौंडे लपाड़े अगर कुछ समझना चाहते हैं कि खान क्या है, हफीजुल्लाह नियाजी साहब का जुगनू मोहसिन जो है उन्होंने उसके सामने इंटरव्यू दिया है। हफीजुल्लाह नियाजी साहब ने बताया कि जितना खुद परस्त शख्स ये है, जितनी बोटाक्स और फेशियल ये कराता है, जितने हेयर ट्रांसप्लांट इस बंदे ने करा रखे हैं, और ये मेरा मकसद है कि आप ये देखें कि 16 साल की एज में ये बाहर चला गया, फिर वहां क्रिकेट खेलता रहा, फिर प्ले बॉय में गया, फिर मेरा मकसद है कि सारी जिंदगी उसको आदत पड़ चुकी है, मैं जहां जाऊं लोग आगे झुक कर लेट जाएं, और खवातीन जो है वो अशश करती हैं। बल्कि कल कई घरों में तो खाना ही नहीं पका, कई आंटियां जो थी जो कहती हाय इमरान खान तेरी आंखों के नीचे बैग बने हुए थे, अरे मर गए हम तो, ये क्या होगा। वो जो आंटियां जो जो नाइनटीज सेवेंटीज में देखती थी क्रिकेट, वो परेशान है बेचारी, उन्होंने तो कल दो दिन हो गए खाना नहीं खाया। तो ये है कि खान साहब की कामयाबी का सियासतदान तो वो है नहीं है, वैसे भी एज तिहत्तर साल हो गई है, अभी तक अपनी खूबसूरती के सर पे वो चल रही है, अभी तक अपनी खूबसूरती और अपनी बॉडी फिटनेस की वजह से वो बहुत मशहूर हैं। तो अब देखें, लेकिन आरज़ू जो इस वक्त हालात चल रहे हैं इसके बारे में जिस तरह आपने पहले कुछ चीजें इस वक्त इंटरनेशनल लेवल पे जो हो रही हैं, एक तो पुतिन साहब का जो दौरा चाइना का है वो बड़ा सिग्निफिकेंट है।
जी। हम्म।
फिर उसके बाद भारत ने ईरान के साथ जो बंदरगाह की वहां पे सी पोर्ट की डील की है, उस पर अमेरिका जो है वो परेशान है। लेकिन अभी तक उन्होंने को वाजे, भारत ने उसको सीरियस नहीं लिया। इन्होंने कहा हम सैंक्शंस लगाएंगे, तो लगा लो सैंक्शंस भी। आप किस चीज पे सैंक्शंस लगाओगे? आपकी सैंक्शंस कहीं कभी आज तक कहीं काम की है? मेरी अमेरिकन भाईजान से ये क्वेश्चन है। आपने रशिया पे सैंक्शंस लगाई थी, वो अमीर तरीन हो गया।
अब आप भारत पे सैंक्शन लगाओगे वो वो भी तरीन अमीर तरीन हो जाएगा। वो पहले ही तरक्कियों में है। बल्कि मैं सबसे बड़ी बात है ये बड़े वसूख से ये कहूंगा, आज अगर तंग करोगे अपना वाशिंगटन डीसी भी खराब कर लोगे। वाशिंगटन डीसी को चलाने वाले सारे भारतीय हैं। माइक्रोसॉफ्ट गूगल के बगैर आप दो घंटे गुजार लोगे आप? सोचना चाहिए ना बाइडन चाचा बाइडन जो है खुद तो बेचारा परेशान रहता है, उसको तो दवाइयां दे के स्टेज पे चढ़ाते हैं। ये पीछे जो हमारे भाई ओबामा है, उन्होंने किसी बच्चे को कहा है यार कि India को मैसेज भेजो, हम सैंक्शन लगा लगा लो यार, पहले रशिया पे जो तुम्हारी सैंक्शंस काम कर रही
लेकिन सर डॉक्टर जयशंकर ने काफी सख्ती से जवाब दिया उनको।
दिया जवाब उन्होंने देना ही था जवाब उन्होंने, उनकी सेहत पे क्या असर है? उन्होंने देखें इस वक्त ब्लॉक चेंज हो रहे हैं, बड़ा क्रूशल टाइम के ऊपर जाके मिनिस्टर ने ईरान के अंदर डील साइन की है इलेक्शन के दौरान, आफरीन है उनपे, इतना सीरियस मैटर था, लेकिन उन्होंने साइन करनी थी। उसकी वजह यह है श्रीलंका के अंदर जब चाइना जाके अपनी पोर्ट को एक्सपेंड करेगा, जब उनके शिप जाएंगे वहां पे, भारत के सारे एटमी तनसीबात के ऊपर नजर रखेंगे, तो जाहिर है उसके बाद जो है भारत अपने मसल भी फ्लेक्स करेगा। उन्होंने किया और अब अब बल्कि उसमें सबसे बड़ी बात एक और है, चाइना को डायरेक्ट थ्रेट है, उसकी वजह यह है इस इस बंदरगाह की वजह से, ये जो अभी उन्होंने नया कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है। आप।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo Kazmi जी और Sajid Tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन आपको काफ़ी पसंद आया होगा और उसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। जहाँ पे सबसे पहले इन्होंने बात की पाकिस्तान के बारे में, इमरान खान के बारे में और खासकर जो पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं जिनको किर्गिस्तान में लोकल्स ने जमकर पीटा है। अगर आप वो वीडियो देखेंगे तो वो वीडियोस काफ़ी ज़्यादा भयानक हैं। उसी की डर से काफ़ी सारे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स अब वापस पाकिस्तान आ गए हैं, पर खतरा भारतीय स्टूडेंट्स के ऊपर भी है। और दूसरी ओर आपने देखा जैसे ही भारत और ईरान के बीच में ये डील हुई है तो अमेरिका बहादुर फिर से भारत को धमकियां देने लगा है। और ये आज का भारत है, सही कहा Sajid Tarar साहब ने, अगर अमेरिका भारत से Panga लेगा तो ये नुकसान खुद अमेरिका के लिए होगा। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे like और share जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।